नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Makar Sankranti और Lohri पर्व को लेकर राज्यपाल और CM Nitish ने दी बधाई। Bihar में शीतलहर को लेकर अलर्ट। मार्केट से तेईस हजार करोड़ रुपए कर्ज लेगी Bihar सरकार। सभी विश्वविद्यालयों के लिए राज्यपाल का निर्देश। Team India के mentor बनना चाहते हैं Yuvraj. इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Makar Sankranti और Lohri पर्व को लेकर राज्यपाल और CM Nitish ने दी बधाई। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा आज Makar Sankranti और Lohri पर्व को लेकर समस्त प्रदेशवासियों और देशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी गई हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा लोगों को बधाई देते हुए कहा गया है कि लोग इन पर्वों को हर्षोल्लास, पारस्परिक स्नेह एवं सौहार्द के साथ मनाएं। Makar Sankranti के पावन स्नान के बाद लोग चूड़ा, दही, तिलकुट खाते और खिलाते हैं। इससे परस्पर प्रेम और सद्भाव बढ़ता है। नई फसलों के घर आने की खुशी में Lohri पर्व को मनाया जाता है। वहीं राज्यपाल के द्वारा कहा गया कि समस्त देशवासियों व Bihar वासियों को Makar Sankranti की हार्दिक शुभकामनाएं। मालूम हो कि इस बार सियासी चूड़ा दही भोज को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू की तरफ से कोई बड़ा आयोजन नहीं किया जा रहा। हालांकि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव इस बार कई सालों बाद चूड़ा दही भोज का आयोजन कर रहे हैं, जो कि दस सर्कुलर रोड स्थित राबड़ी आवास पर किया जाएगा। तिरंगे में लिपटा पहुंचा शहीद का पार्थिव शरीर। Bihar की राजधानी पटना के मसौरी के रहने वाले सीआरपीएफ जवान पशुपति नाथ जम्मू के पुलवामा में ड्यूटी के दौरान शहीद हो गए थे। ऐसे में आज यानी कि रविवार को उनका पार्थिव शरीर मसौरी के सरवा गांव पहुंचा है, जहां शहीद के सम्मान में तिरंगा यात्रा निकाली गई। इस यात्रा में हजारों की संख्या में लोग पहुंचे थे, जहां भारत माता के जयकारे के साथ पूरा इलाका गूंजता दिखा। इस दौरान शहीद पशुपति नाथ के बड़े भाई के द्वारा सरकार से मांग की गई कि शहीद के सम्मान में गांव में एक आदमकद प्रतिमा और तोरण द्वार बनाया जाए, ताकि इन शहीदों का सम्मान बरकरार रहे। बता दें कि तिरंगा यात्रा गुमटी चौराहा तक किया गया और इस मौके पर सीआरपीएफ के सीओ एवं बटालियन के द्वारा उन्हें तिरंगे से लपेटकर सलामी दी गई और भारत माता के जयकारे के नारे लगाए गए। मार्केट से तेईस हजार करोड़ रुपए कर्ज लेगी Bihar सरकार। Bihar सरकार की तरफ से तेईस हजार करोड़ रुपए ऋण लेने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक को अनुरोध पत्र भेजा गया है। ऐसे में रिजर्व बैंक की ओर से Bihar सरकार की मांग को ध्यान में रखते हुए जनवरी से मार्च की तिमाही में करीब हर सप्ताह दो हजार करोड़ प्रतिभूति की बोली लगाने का निर्णय लिया गया है, जिसमें सबसे आसान शर्त और बोली लगाने वाले वित्तीय निकाय से तेईस हजार करोड़ की राशि Bihar सरकार को तय समय में दिलाई जाएगी। इस बारे में अधिकारियों का कहना है कि यह कर्ज की राशि पंद्रहवें वित्त आयोग के तय मानक के अनुसार लिया जा रहा है। वहीं अर्थशास्त्री डॉक्टर रामानंद पांडे के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यदि कर्ज उन योजनाओं में लगाया जाए जिससे लाभ मिलेगा तब तो ठीक है, अगर ऐसा नहीं होता है तो एक अनुपात के बाद कर्ज बढ़ता है तो बजट के लिए वह बोझ बन जाता है। मालूम हो कि आरबीआई एजी और राज्य सरकार के स्रोतों के अनुसार Bihar देश के सबसे अधिक कर्ज लेने वाले राज्यों में शामिल है। वर्ष दो हजार इक्कीस-बाईस में Bihar राज्य की ओर से दो लाख उनसठ हजार करोड़ रुपए कर्ज लिए गए थे, जो कि वर्ष दो हजार बाईस-तेईस में बढ़कर दो लाख पचासी हजार करोड़ होने का अनुमान लगाया जा रहा है।
Bihar में शीतलहर को लेकर अलर्ट जारी। Bihar में शीतलहर को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि पटना मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राज्य में अगले दो दिनों तक कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया गया है। ऐसे में लोगों को इन दिन ऐसे में लोगों को इन दो दिनों में सावधान रहने की चेतावनी दी गई है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक के अनुसार वर्तमान में तेज पछुआ हवा चल रही है। पश्चिम से आने वाले बर्फीली हवा के कारण पूर्व पूरे उत्तर भारत में कनकनी महसूस की जा रही है। भीषण ठंड के कारण इन दिनों शाम ढलते ही सड़कों पर एवं बाजार में भी सन्नाटा पसर रहा। आईएमडी Bihar के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और दक्षिण मध्य भागों के एक या दो स्थानों पर घने कुहासे देखने को मिले हैं। वहीं राज्य के दक्षिण पूर्व भाग के अधिकांश स्थानों में सुबह के समय हल्के से मध्य स्तर का कुहासा देखा गया। मां सीता की जन्मस्थली से ग्यारह हजार दौरा समेत सोने, चांदी और कपड़े भेजे जा रहे हैं Ayodhya. 22 जनवरी को Ayodhya में श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर माता सीता की जन्मस्थली सीतामढ़ी के पुनौरा धाम से ग्यारह हजार दौरा सोने, चांदी, कपड़े, वस्त्र और जरूरत की सामग्री Ayodhya भेजने की तैयारी की जा रही। बता दें कि यह सभी सामान सात ट्रक में भरकर 100 गाड़ियों का काफिला पुनौरा धाम से Ayodhya के लिए प्रस्थान करेगी। इस बारे में महंत पुनौरा धाम के कौशल किशोर दास के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि राम जी हमारे आराध्य आ गए हैं, अब वह विराजमान हो जाएंगे और देश में खुशहाली आ जाएगी। अब जानकी जन्मस्थली में भी मंदिर बन जाएंगे। संदेश इसलिए भेजा जा रहा क्योंकि जब बेटी ससुराल जाती है तो विदाई में खाने पीने की चीजें दी जाती हैं। पांच दिवसीय Masters Trainer TOT कार्यक्रम का हुआ समापन। बीते दिन 13 जनवरी 2024 को कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय की भारत सरकार के निष्पादन संस्थान पटना के द्वारा संचालित संकल्प प्रोजेक्ट के अंतर्गत पांच दिवसीय Masters Trainer TOT कार्यक्रम का समापन हुआ है। बता दें कि इस अवसर पर डीके सिंह निस्बड नोएडा एवं शिक्षा विभाग के रघुवंश कुमार के द्वारा सभी ट्रेनीज को सर्टिफिकेट देकर सम्मानित किया गया है। इस अवसर पर ज्योत्सना सारा निस्बड पटना के प्रभारी एवं अन्य अतिथि संकायों के द्वारा अपना अपना व्याख्यान दिया गया, जिसमें उद्यमिता विकास के महत्व को बताया गया है। इस अवसर पर Bihar के विभिन्न जिलों के करीब 50 प्रशिक्षु ट्रेनर मौजूद रहे। इस पांच दिवसीय कार्यक्रम में प्रशिक्षण प्राप्त ट्रेनर द्वारा Bihar के विभिन्न जिलों में महिलाओं एवं अन्य भावी उद्यमियों से उद्यमिता विकास को बढ़ावा देने का काम किया जाएगा, ताकि Bihar की अग्रतर विकास सुनिश्चित की जा सके। सभी विश्वविद्यालयों के लिए राज्यपाल का निर्देश। Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय सीनेट की सातवीं बैठक में शामिल सभी सदस्यों को संबोधित करते हुए Bihar के विश्वविद्यालय में पारदर्शिता लाया जाए, इसलिए Bihar के सभी विश्वविद्यालय को अपना एक ऐप बनाने का निर्देश दिया गया है, जिसे राजभवन से जोड़ा जाएगा। राज्यपाल के दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार इस ऐप पर विश्वविद्यालय के द्वारा अपनी प्रतिदिन की गतिविधि की जानकारी अपलोड की जाएगी, जिस पर राजभवन की ओर से नजर रखा जाएगा। इस ऐप माध्यम से विश्वविद्यालयों के नामांकन, कक्षा परीक्षा और खेलकूद के अलावे मीटिंग और अधिकारियों की गतिविधियों पर भी नजर रखने की भी आसानी होगी। Ganga की धारा बदली तो गांव आया सामने। Bihar के अहमदाबाद प्रखंड के 2007 में भीषण बाढ़ एवं Ganga नदी द्वारा कटाव के चपेट में आकर चौकचामा गांव विलीन हो गया था। लेकिन अब यह 5000 की आबादी वाला गांव जो Ganga की धारा बदलने से भीषण कटाव के कारण 17 वर्ष पहले Ganga के गर्भ में समा गया था, उस गांव की पहचान एक कुएं से हो गई है जो कि सतह से 20 फीट ऊंचा हो गया है। जमीन कटाव और नदी के बहाव में बह गई है। ऐसे में अब वहां सिर्फ एक कुआं खड़ा दिख रहा है। बता दें कि चार महीने पहले से ही Ganga की धारा इलाके में बदल गई है और दूसरे छोर में चली गई है। धारा बदलने के बाद वर्षों पहले डूबी जमीन अब निकलने लगी है। फिलहाल फिलहाल जहां गांव था वहां Ganga की एक छोटी धारा का बहाव है। 2007 तक यह कुआं चौकचमा गांव के बीच में रघुवीर सिंह व गणेश सिंह के दरवाजे पर स्थित था। उनके पुत्र का कहना है कि उनके दादा ने बंगाल से ईंट मंगाकर इस कुएं का निर्माण करवाया था। Bihar के Munger में Ganga पुल पर बनेगा दूसरा रेल पुल। Bihar के Munger से Ganga नदी का लगभग 1600 करोड़ रुपए की लागत से जमालपुर Munger रेल पथ का 14 किलोमीटर तक दोहरीकरण किया जाने वाला है, जिसमें Ganga नदी पर दूसरे रेल पुल का भी निर्माण किया जाएगा। बता दें कि इस कार्य को पूरा करने के लिए भारतीय रेलवे की ओर से तैयारी तेज कर दी गई है। इस बारे में रेलवे के मंडल मुख्यालय मालदा से मिली जानकारी के अनुसार रेल मार्ग के दोहरीकरण के उपरांत इस मार्ग के विद्युतीकरण के लिए अलग से कार्य किया जाएगा। वहीं Ganga नदी पर दूसरे रेल पुल के निर्माण को लेकर मालदा रेल मंडल के जनसंपर्क विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार दोहरीकरण कार्य के लिए तैयार किए गए डीपीआर में Ganga नदी पर दूसरे रेल पुल के निर्माण को भी शामिल किया गया है। हालांकि यह दूसरा रेल पुल सह सड़क पुल होगा या केवल रेल पुल होगा, इसकी अभी तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में रेल पुल के निर्माण में लगभग चौदह वर्ष का समय लगा था। Patna Junction पर March तक subway से जुड़ जाएगी Multi modal hub. वर्ष 2024 के March महीने तक Bihar की राजधानी पटना के जंक्शन पर Multi modal hub subway से जुड़ जाएगा। बता दें कि Bihar राज्य पुल का निर्माण निगम की ओर से जंक्शन पर भूमिगत subway का निर्माण कार्य तेजी से किया जा रहा है, जिसे March तक पूरा कर Multi modal hub तक जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। इस बारे में मिली जानकारी के अनुसार कुल चौरासी दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए की लागत से 440 मीटर लंबे मल्टी मॉडल पेडेस्ट्रियन subway का निर्माण किया जाना है। मालूम हो कि इसके निर्माण से रेल यात्रियों और अन्य राहगीरों को काफी राहत मिलेगी। रेल यात्री Patna Junction पर लगे रेल इंजन के पास से सीधे एक्सलेटर से युक्त भूमिगत रास्ते से बकरी बाजार स्थित Multi modal hub तक पहुंच जाएंगे। जानकारी के अनुसार सड़क के आधे भाग में भूमिगत रास्ता तैयार हो चुका है और रेलवे की तरफ से कार्य शुरू करने की तैयारी भी पूरी कर ली गई है। sushil modi ने जदयू पर लगाए झूठ फैलाने के आरोप। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा कहा गया है कि इंडी गठबंधन में जब कोई नीतीश कुमार को संयोजक बनाने को तैयार ही नहीं है, तब कहा जा रहा है कि उन्होंने पद लेने से इनकार कर दिया। गठबंधन की चार बैठकों के बाद भी संयोजक पद पर कोई सहमति नहीं बनी है। सीट साझेदारी का मामला भी जहां का तहां है।
बंगाल, केरल और यूपी में तो दूर दूर तक सीट साझेदारी पर सहमति की संभावना नहीं है। राहुल गांधी के अनुसार ममता दीदी नीतीश कुमार के नाम पर सहमत नहीं है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई बातचीत में न ममता बनर्जी शामिल हुई और न ही उनकी पार्टी की ओर से कोई भी शामिल हुआ है। पीएम उम्मीदवार की बात तो दूर, संयोजक बनने के लिए भी नीतीश कुमार के लिए कोई सहमत नहीं है। नीतीश कुमार के बीजेपी में जाने को लेकर Ravi Shankar प्रसाद का बयान। बीते दिन हुए इंडिया गठबंधन की वर्चुअल बैठक में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा खुद को संयोजक बनाए जाने के प्रस्ताव को ठुकरा दिया गया है, जिसके बाद भाजपा के द्वारा लगातार उन पर हमला बोला जा रहा। इसी कड़ी में अब पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा नेता Ravi Shankar प्रसाद के द्वारा एबीपी न्यूज से बातचीत करते हुए कहा गया है कि पहले यह बताएं कि संयोजक का ऑफर सीरियस था क्या? अगर सीरियस था तो पहले क्यों नहीं दिया? अगर सीरियस नहीं था तो अभी क्यों दे रहे हैं? कभी कभी मुझे हंसी आती है कि कैसा गठबंधन है, वैकेंसी है ही नहीं, कौन जीतने वाला है इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन उठा पटक किस पर की संयोजक किसको बनाया जाए। उन्होंने कहा कि कहावत है, बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार बीजेपी में आएंगे या नहीं, या मैं कैसे बताऊंगा, यह बात उनसे जाकर पूछिए। मैं तो आज मुस्कुरा रहा हूं कि जिस ऑफर में गंभीरता नहीं उसे दिया ही क्यों। इंडिया गठबंधन के गिरने में आज आखिरी किल लग गई है। न्याय का हक मिलने तक के नारे के साथ राहुल गांधी रवाना हुए मणिपुर। कांग्रेस नेता राहुल गांधी आज न्याय का हक मिलने तक के नारे के साथ दिल्ली से मणिपुर के थोबल से शुरू होने वाली भारत जोड़ो यात्रा के लिए मणिपुर के लिए रवाना हो चुके हैं। इस दौरान यात्रा में कांग्रेस से भी बड़ी संख्या में नेता शामिल हो रहे हैं। बता दें कि राहुल गांधी के द्वारा जब दिल्ली से मणिपुर के लिए कांग्रेस नेताओं के साथ उड़ान भरी गई तो खूब नारे लगाए गए। इस दौरान Bihar कांग्रेस से प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह सहित शकील अहमद, तारिक अनवर, मदन मोहन झा समेत कई नेता मौजूद रहे। आप, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा सड़सठ दिन में 6700 किलोमीटर की सफर करेगी। इस यात्रा को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है। इस यात्रा को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा। इस यात्रा के दौरान राहुल गांधी दो बार Bihar में आने वाले हैं। Team India के mentor बनना चाहते हैं Yuvraj. बीते दिन शनिवार को भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व खिलाड़ी युवराज सिंह के द्वारा दिए गए संकेत से ऐसा लगता है कि वह भारतीय टीम को आने वाली चुनौतियों के लिए मानसिक रूप से तैयार करने के लिए भविष्य में mentor की भूमिका निभाना पसंद करेंगे। बता दें कि युवराज सिंह के द्वारा Yuvraj सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के दौरान कहा गया कि मुझे लगता है कि हमने काफी फाइनल खेले लेकिन एक भी नहीं जीता। 2017 में एक फाइनल का हिस्सा रहा जिसमें हम पाकिस्तान से हार गए थे। आगामी वर्षों में हमें निश्चित रूप से इस पर काम करना होगा। बतौर देश और भारतीय टीम के तौर पर दबाव में बेहतर प्रदर्शन करना होगा। मुझे लगता है कि कुछ चीज की कमी है। जब कोई बड़ा मैच होता है तो हम शारीरिक रूप से तैयार होते हैं, लेकिन मानसिक रूप से हमें मजबूत होने की जरूरत है।
उन्होंने कहा कि मैं मार्गदर्शन करना पसंद करूंगा। आगामी वर्षों से जब मेरे बच्चे बड़े हो जाएंगे, मैं क्रिकेट को वापस देना चाहूंगा और युवाओं को बेहतर होने में मदद करना चाहूंगा। मुझे लगता है कि हम बड़े टूर्नामेंट में काफी मानसिक चुनौतियों का सामना करते हैं। मेरा मानना है कि मानसिक पहलू में मैं भविष्य में इन खिलाड़ियों के साथ काम कर सकता हूं और, और इसमें अपना योगदान दे सकता हूं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपये प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपये और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये प्रति लीटर कीमत है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रवि कुमार, राम मोहम्मद साकिर हुसैन, राजकिशोर महतो, ऋषिकेश शाह, कौशलेंद्र कुमार सिंह, धनंजय कुमार, बाबूलाल मरांडी, चंदन कुमार, अनवर करीम खान, रंजीत मिश्रा, रविशंकर, रमन कुमार, मदन कुमार, मोहित, नौसाद रजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज भारत और अफगानिस्तान के बीच होने वाले टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे मुकाबले में आपके अनुसार भारत की तरफ से किस खिलाड़ी के अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।